हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ डॉक्टर रजनी और आपका हमारे चैनल डेंटा केम में स्वागत है आज हम आपको बताएंगे कभी कभी हमने देखा है लोगों के जो दांत है थोड़े से चिप ओफ हो जाते हैं मतलब की थोड़ से तूट जाते हैं उनका क्या-क्या कारण होता है और इन तूटे हुए दातों को ठीक करने के लिए आपको Dental Clinics में क्या-कया treatment options मिल सकते हैं उनके बारे में बताएंगे और उसका आपको क्या खर्चा होगा उसके बारे में भी बताएंगे अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें दातों के चेप आफ होने क काफी कोज़िस हो सकते हैं मैं आपको में कोज़िस बताती हूँ सबसे पहले एक्सिडेंटली हम घिर जाते हैं तब हमारा डांट तूट जाता है या हम अपने दान्तों की हेल्प से कोई बोटल को ओपन कर रहे हैं या कई बार नट्स वगएरा तोड रहे हैं तो तब भी ह हमारे जो दान्त हैं उनके फ्रेक्चर होने के चैंसे होते हैं या हम किसी स्पोर्ट एक्टिविटीज में पार्टिसपेड करते हैं तब भी हमारे दान्तों को तूटने का डर होता है अब हमारे दान्त कितने तूटे हैं उसके अकॉर्डिंग डेंटल क्लिनिक्स में ट्रे पेर करके रिशेप करते हैं ताकि वो aesthetically अच्छा लगे शेपिंग ओफ तीत का खर्चा जो होता है वो 500 उर्पई से स्टार्ट होता है अगर आपके दान्त मीडियम रेज में टूटे हैं जैसे कि फोटो में दिख रहा है तो आपको dental clinics पर composite laser filling प्रवाइड की जाती है जिसकी help से हम patient के जो भी दान टूटा है उसे दुबारा restore करके उसे वही shape दे दे रहते हैं जैसे कि वो पहले थी इसके लिगे जो मारा खर्चा होता है वो पर तुट के हिसाब से 1500 उर्पई से स्टार्ट होता है अगर patient के वो ज़्यादा ही डान टूट गया है तो dental clinics में third option होता है capping capping में patient के जो होते हैं हम उस दान को prepare करके उस पर cap लगा देते हैं अगर patient के fracture में जो large fracture हुआ है उसमें अगर patient के जो नसी होती है जिसे pulp कहते हैं अगर वो भी exposed हो गई है तो हम patient के RCT जिसे root canal treatment कहते हैं वो करके उसके बाद हम cap देते हैं capping का जो खर्चा होता है प्रतुत के हिसाब से 2000 उपई से start होता है अगर patient के दान थोड़ी बहुत irregular है और थोड़ी बहुत fractured भी है तो हम fourth option veneering का इस्तमाल कर सकते हैं जिससे हमारे बहुत कम दान प्रिपेर करके भी बहुत अच्छे aesthetics आ जाते हैं इरिंग का खर्चा परतुत के हिसाब से 1500 उर्पे से start होता है I hope you like my video, don't forget to share with others